ओके तो वल्कम एवरीवन सबका स्वागत है वल्कम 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 डिप्रेशन और उप्चार इसने आप सबका स्वागत करता हूं यह स्रीकांत गायकवार बोली इस पिकन गायकवार आपने अडियों चलू नहीं किया नहीं है यह नहीं करा लगे तो माला पोस्ट पोस्ट नहीं है नहीं है ना पोस्ट एक मिनिट है जब फोस्ट करते हैं जिन्हें कमार किसे तराएं क्यों प्रेशन प्रेशन करते हैं क्यों है को है को स्थीष्ट जीप्ट प्रेशन क्यों प्रेशन कि लोग जायन हो रहे हैं सिरिकांत गायकवार आपको कुछ सवाल है ने तू सकते हैं को सवाल है आपका हात ऊपर है डिएकरन गायकवार है कि ये रहे है प्रसलिनार डोल पन्प एश्टी असे धीअ स्य थेख इस यह और मुल्य दोड़ा सारा है कि बोड़ा रहे हैं बुलिए मेरा सवाल बोलना है आप सबको कि सवाल पुछने से पहले ध्यान रखे कि आज का टॉपिक कौन से हैं और वो टॉपिक जो है वो रिलेटेड ही सवाल पूछेंगे बाकी भलते टॉपिक के उपर सवाल मत पूछेगा क्योंकि टॉपिक मैं अलग-अलग लीड कर पे रहता हूं तो बाकी जो टॉपिक है उसके उपर सवाल मत पूछो ऐसी मेरी रिक्वेस्ट है आजका टॉपिक है डिप्रेशन और हिप्नॉडिजम तो उसके बारे में आप अब अब आपका आवाज ने आ रहा है आपको फिर से बंद कर रहा हूं आपका आवाज ने आ रहा है आपको अब पर नेक्शन देखा आपको डैसा है तो अभीट पटेल बोलीए अबीट पटेल अवाज ने आ रहा है बराबर इसलिए प्रब्लेम है मैं आपको सुनने पा रहा हूं अबीट पटेल अन्मुट कर रहा हूं आपका अवाज ने बोल रहा है ठीक है गुद ओक्ट हुआ हम चालू करते हैं है और अज का टॉपिक जो है वह है डिप्रेशन स्ट्रेस्ट तनाव जब ज़्यादा होता है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है और वह पांस के लाइफ के बारे में तनाव आता है पांस के लाइफ के बारे में अतीत के बारे में भूतकाल के बारे में तो हमें तब बहुत ज़्यादा डिप्रेशन आ सकता है जब तनाव जो है वह फ्यूचर क के बारे में भविष्य में क्या होगा तो उस समय हमें चिंता, एंग्जाइटी, नर्वसने यह होता है आज हम बोलेंगे डिप्रेशन है ने भूतकाल, भूतकाल के बारे में सोचना यह ऐसा नहीं होना चाहिए था, वैसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा होता तो क्या होता, वैसा होता तो क्या होता, ऐसे कपी सारे यह रहते हैं लोगों के, और फिर उसमें उनको depression आते रहता है, depression और sadness में क्या फरक है, हम sad बहुत बार होते रहते दिन भर में, sad होना मतलब उदास होना, बुरा लगना, उदास हिंता आना, नर्वस होना, यह बहुत बार होता है, बहुत बार, उदास लगना, नर्वस होना, निराश होना, हताश होना, यह बहुत बार होता है, तो उसको डिप्रेशन नहीं बोलते हैं, डिप्रेशन तब बोलते हैं, कि जब कंटिनियोस 15 दिन डिप्रेशन के लक्षन दिखाई दे रहे, कंटिनियोस 15 दिन डिप्रेशन के लक्षन दिखाई दे रहे, में दो लक्षन हैं, डिप्रेशन के, में दो लक्षन, तो में दो लक्षन जो है, वह है, sadness of mood, बहुत उदास लगमा है यह पहला, और दूसरा है, loss of interest, और loss of pleasure, जिसको बलते हैं, अन हिड़ोनिया, कि दो में से एक होना तो जरूरी जरूरी है, पक्काई होना है, कि दो में से एक, पतलब sadness होना जरूरी है, और loss of interest, काई में भी interest नहीं, कुछ भी interest नहीं, कोई रुची नहीं, ना खाने में रुची है, ना काम करने में रुची है, कुछ नहीं, और a sadness of mood है, पतलब यह दो कि दो में से कम से कम एक होना जरूरी, और बाद में उसके अलावा, उसके अलावा, बाकी भी symptom है, उसमें से चार होना जरूरी, बाकी symptoms कोई से कोई से, तो मैं आपको बताता हूं कि बाकी symptom क्या क्या है, उसे symptom है, कि जो symptom रहेंगे, तो आपका काम होँगा, है न, एक मिई, मैं आपको बताता हूं, पढ़के बताता हूं ताकि मैं भूरू नहीं कहीं, जब पहले मैंने बताया कि depressed mood, बतलब sadness, और दूसरा ह है unhedonia, और lack of interest or pleasure in almost all activities, मतलब सभी activity में कुछ भी, कोई भी काम में interest ने रहता है, कोई interest ने रहता है, और फिर additional symptom क्या है, additional symptom है, number 1, weight loss, बजन कम होते जा रहा है, भूख जाबा लग रही है या भूख कम लग रही है, यह भी हो सकता है, number 2, घपरहाट, बेचेनी और restless, बहुत restless हो जाता है, इदर से उदर, उदर से इदर, उदर से इदर, ऐसा हो सकता है, या फिर, एकदमी एक जगा बैटके जैसा कोई statue हो गया, पुतला हो गया, statue, तो statue जैसा इदर बैट जाएगा, कुछ करेगा, तो वो सकता है, number 3, fatigue, ठकाम, और loss of energy, कोई ताकद ही नहीं है, ठकाम लग रही है, बहुत ज़्यादा, number 4, feelings of worthlessness, कि मैं कुछ काम ता नहीं है, और बहुत ज़्यादा, गिल्ट, दोश, खुद को अपराद बोत की भावना लगना, अपराद बोत की भावना है, next, diminish ability to think, और concentrate, लक्ष एकाग्र नहीं होना, या विचार ब्लॉफ हो जाना, कोई पूच नहीं सकता हूँ, विचार ब्लॉफ हो गए, last, बार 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 मरने की विचार आना, मरने की विचार आना, बार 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 की इसके अच्छा में मर गय तो अच्छा है, तो ऐसे जो लक्षण है, ऐसे लक्षण एदी रहे, तो ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ लक्षण में नहीं बताए, नौ में से पांच होना जरूरी है, और पांच इदी पनरा दिन तक है, तो हम बोलती है, इसको डिप्रेशन है, उसके इलाज करना पड़ते है, तो हम बोल रहा हूं, नंबर एक, डिप्रेश मूर, नंबर दो, इंट्रेस्ट नहीं है, कोई भी काम नहीं, ये नंबर दो है, ये दो में से एक तो होना पक्का जुरूरी है, नंबर तीन, बजन कम होना, या भूग ज्यादा कम लगना, नंबर चार, नीन ज्यादा आना, या निन कमाना, नंबर पांच, बेचेनी या पुतला जैसा होना, छे थकान, साथ, अपराद बोत की भावना, या मेरी कोई किम्मत नहीं है, निराशा, खताष, आठ, सोच नहीं सकना, लक्षे, लक्षे एकाग्रमी होना, नंबर नौ, बार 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 मरने की विचाराना, या मरने की कोशिश का, यह नौ लक्षन है, नौ में से पांच होना जरू है, और पांच में से जो पहले दो है, उसमें का एक होना जरू है, यह है, और पंधरा जिन तक ही है, कि इसको depression है, इसको depression है इसका ilaž करना जिरूरी है, क्योंकि एक दो दिन है, एक दिन कभी भी किसको भी बुरा लग सकता है, sadness होता है, आज खाने की इच्छा नहीं है, कोई काम में इंट्रेस्ट नहीं है, यासा एक दिन होना, दो दिन होना, नार्मल है, अभी यह जो depression है, यह हो सकता है, कि कुछ कारण के बज़े से आया हो, कुछ कारण है, और कुछ कारण के बज़े से depression आया है, तो कारण क्या हो सकते है, कारण हो सकते है कि फेल हो गए एक्जाम में, डिवर्स होने वाला है, या हो गया है, कौई घर में मर गया है दम करीब का दमी मर गया अ महदर अक्सिडेंट उगे ऑगया बहुत बड़ा बने बहुत बड़ा हुगा कोई को ड है व्लेर्ट चलुए को, कारले कोर्सिमर को मैं अलग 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 डुशवा कुछ कुछ इसे अलग अलग पुष न कुछ जपकु आई है करें तो पूरे बस में एयर जोम और कुछ ना कुछ कारण सुनति के बजह से बचनर और की आए है तो वह साधा डिपरेशन माना जाता है वो निवरोटिक डिपरेशन माना जाता है को ज्यादा सीरियस महीं है कुछ उसका कुछ से भी कारण है मगर यह बिना कारण कुछ भी कारण नहीं है और तबी भी आपको डिप्रेशन आया होगा है और वो 15 दिन इसे उपर है तो इसका मतलब बहुत सीरियस डिप्रेशन है और उसका आपने सीरियसली इलाज करना ज़रूरी है 15 से ज्यादा है तो यह होता क्या है कि लोग लाइट लेते हैं जान दना कहां बहुत जादा वीचार कर रहा है तू इतना वीचार मत कर तो इसको जो घूम के आ जाएंगे तो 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 अच्छा लगेगा तो फिकनिक चले जाएंगे तो अच्छा लगेगा तो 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 अट्षा लगेंगा तो टेंबरी लगता हमें है च्टो अक्षा लगता विए लिए मगर ज़ल अनदर केमीकल लो कई तो आ anybody कर लोच्या बारी जब आएकरते चीजि़ु से ठीक ने होताई और चेमीकल लोच है टो और केमिकल लोच इसका मतलब भी है कि जो शीलागुड हर्मोंस है स야 लोटानिन, दोपामिन, एंडर्फिन, ऑक्सिटोसिन को चारोगी हर्मोन पेशली दोपामिया और सिर्टोने ये दो हॉर्मोन की बहुत जादा कमी है और वो कमी के कारण डिप्रेशन होता है अब जब यह कमी है वो दोनों हॉर्मोन की तो फिर तो उसके इलाज करना पड़ेजा लोग इलाज करते नहीं है डॉक्टर के तरफ जाते नहीं है कोई बोलता है कि मुझे अन्हों मरने की इच्छा होती है मरने की विचार आते है तो लोग बोलते है यह ऐसा थूड़ी रहता है जो धौस मारता है तो कदी चरेगा नहीं है कि आफको पताओंगा कि 10 लोगों ने जिन्होंने स्यूसाइड करके जो मर गए एक्चिलिए देफ होगी उसमेंसे 9 लोगों ने ने पहले बोला वा रहता है कि मैं मरने वाला हूं मगर उसका यह बोलना लोग ठेट करके लेते हैं कि नहीं, ऐसे दोस मार रहा है, ऐसा कुछ होता क्या? ऐसा कुछ नहीं होते रहता है, है ना? जिसको करना है, ऐसा बोलेंगा नहीं मगर कोई भी व्यक्ति का यदी ऐसा सेटमेंट है कि मुझे जीने की इच्छा नहीं हो रही है मेरे को मरना है इसे अच्छा में मर गया तो अच्छा है ऐसा किसी ने कुछ भी बोल दिया तो उसको बहुत ही सीरियसली लेना चाहिए भरम लेते नहीं डिप्रेशन में सबसे पहले जैसा सैडने से तरसा खाने के ऊपर बहुत ज्यादा अशर हो जाता है खाना बहुत ही कम खता और उसके पहले यह कोई प्राब्लम आता हूँगा तो पहला ट्राइक होता है नीन के ऊपर नीन ने आदे एक तो यह जल्यादी आएंगी नहीं तो कि नो बजे दख बजे ज्यारा बारा एग रात के दो बजे तभी नीन नहीं आ रही है और सभर फुद्धी निन पुल जाती है या फिर निन जल्दी आजाती है तो बीच बीच में बीच बीच में उट्टे है और फिर लगता है कि निन कुल हुई नहीं या फिर सुबह जल्दी उट जाते है हमदलब 07-11 बज़े सुबहें पांच बज़े उठेंगे चार बज़े उठ जाएंगे है तो प्रॉब्लिम है तो नीन पुदी नहों है कि जो मुड कह पो अच्छा क्षना है यह लोगों को फुग। सुभ जोए वो बहुत कहरा लगता है क्य Competね ajaj re-faptic सब्सक्राइब करने ऐसे सब्सक्राइब ज़िए कि गया होता है यूजली लोगों को सुपह अच्छा लगता है और शाम तक खरा पर न शुरू जड़ा इस ना उसे श्याल को भी भी होना एज तो नौर्म इस लोगों गया कि श्याम को अच्छा लगने चलोगा तो शाम को अच्छा लगना चालोगा जलो शाम को अच्छा लग रहा ऐसा बोलते हैं मगर फिर से पर उठे की पूरा भीमार है तो भी हमको देखना है कि यह ऐसा ठीक होगा तो यह डिप्रेशन है यह ठीक करना हो तो इसमें treatment कैसी करना उसके पहले मैं आपको कुछ पूछता हूँ कि इसको कुछ पूछना है बताना है जर्चा करना है तो आप जर्चा कर सकते हैं आप आपका आथ उपर करेंगे तो मैं आपको बोलने के लिए मौपा देंगे येस, श्रेयस, आपका ओडियो चालू नहीं है, तो मैं आपको कुछ नहीं कर सकता, भावना बोली, भावना बोली, अलो सर, मेरे हस्बंड बहुत ही गुश्यवाल है, और वो दस साल से इसे बोलते हैं कि मैं मर जाओंगा, मतलब अपनी बात मनवाने के लिए ऐसा करते हैं, तो हम लोग भी डर-डर के उनकी बाते सुनते हैं, तो इस चीजों को अभी मैं पहले में बहुत ही जाधा टेंशन में आ जाती थी, और यह सब जगड़े तनाव के वजह से मैं खुदी डिप्रेशन से सफर कर रही हूं, तो समझ में नहीं आता है, अभी मैं खुद लाइट लेती हूं कि अभी जो करना है करो, अभी हम आपकी सब बातें नहीं मानेंगे कि इसको कैसे हैंडल कि तो तो आज नहीं तो कल मर जाओ तो अच्छा तो दोनों भी डिप्रेशन के शिकार है, मजब दस साल से जो है, वो एक डिप्रेशन ऐसा है, एक प्रकार का डिप्रेशन, जिसमें खुरानिक डिप्रेशन बोलके उसके लोगों को प्राब्लेम है और उनका चिविशिडापन होना थिर बॉडी एक्सपेंस होना बदन में धर्ग होना हिडिक होना निंदयाना चिविशिडापन ऐसा वो मेरे बास में बोले मेरे तीन साल से ऐसा हो रहा है और जब तीन साल सा ऐसा ऊरहा तो कोई मानने को तैयर नहीं साकी गोडिया उसने कोई अ मुझेशा अब में में को आपको देखी लेनां को सबस्कृत को पाइट्व हो तुल कोई कोई सब्सक्र करें को पागलगे तुर तरहां कि उसको देखा मैंने तो तुम्हारा क्रॉनिक डिप्रेशन है और क्रॉनिक डिप्रेशन है करके उसको मैंने दबा दिया और दबा देने के बाद में कम से कम 21 दिन के बाद में वह आया और बोले मुझे इत्मा अच्छा लग रहा है मैंने तीन साल मेरे जिन्दगी के बरबा कर लो कि पहले आता तो अच्छा हो रहा दो और कभी किसने बोला है नहीं कि तू साइके इसके तरफ जाता है डिपरेश्य आपको真的 डिपरेश्य ये सामेंसे करीब करीब 10 लोगों को डिपरेश्य आच कुछ ना रेशे剛好 mehr से दस इतना रच्छों हुगा है मतलब 135 hors-population है अपनी को इंडिया की तो 113 क्रोड लोगों को डिपरेश्ण है और हम मुझे के चल ने दो चलने दो आप भी और उन्का भी एकी पास हो पास में से लगता है कि तू पागल है और इसलिए तू मुझे ऐसा बोल रही है कोई लोग है ना वहां से लोग जाते हैं कि भाई नहीं यह पागल पन नहीं है और हम उनको बोलते कि आप थोड़ा अग्रेसिवनेस कम कर दो या एक बर काउंसलिंग कर लो और कुछ नहीं दवाई मत ल बट वो कोई चीज सुनने को रेड़ी नहीं मेरी बात मानो तो मैं अच्छा रहूंगा मेरी बात नहीं सुनी है मुझे और किया तो वसे मरने का करते या कुछ तोड़ते फोड़ते हैं सब को डराते हैं हम सब फिर वापस मतलब उनकी साइड लेने लग जाते हैं आपको ऐ आपको ऐसी जीन है उनकी साथ में। नहीं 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 पिर आपको कुछ तो भी अलग करना पड़ेगा। क्या करें सब्सक्राइब बाताना हैं पूछना है ना? अब कितने शराबी खुद होके मेरे पास में आते हैं एक भी शराबी मेरे पास में इलाज करने के लिए आता नहीं तो आप और नहीं मांने तो आपको जूबी करना पड़ेगा किया आपके घर में आशेन्थी है आप सफर कर रहीtest जी टीक है ओके अबीट पटेल वोलो है अबीट पटेल पहना बोल रोग्टर स्अड वह जी बोलो और वो मेरे को दिंप्रेसेंट 2014 चे तीटमेंट भी ले रहा हूँ कांसिलिंग करा रहा हूं एक मेरे को खाली पेट की सिकायत बहुत हो गई है और गेस्टिक ज्यादा होता है तो इससे मेरे को डर बैड गया है कि कुछ बीमारी है लेकिन फिर में उसमें तो मैं वह क्या कर रहा हूं कि हमारे नंबर डाल रहा हूं तो टेलीफोन नंबर है उनको आप कॉल कर लो एक है अमर का एक है संदीब का से दोनों नंबर डाल रहा हूं तो आप क्या करो कि उनको कॉल करो मेरे अपॉइंट्मेंट लो और बाद में पिर अपन डीटेल में बात कर सकेंगे करना है यह नंबर पर आप आजाओ और नंबर पर आके अपॉइंट्मेंट लिए और यह मेरा बताना चाहूंगा बाकी लोगों को कि मैं और ग्रूप का नाम दे रहा हूं सब्सक्राइब करना हूं सब्सक्राइब करना है तो लोग उसमें नहीं है उनको सब्सक्राइब के ग्रूप में आईएगा यह क्रोचा कि हमारे प्रोग्राम जो है वह जिए आप आते रहते हैं वह प्रोग्राम में आपको बहुत सारा एंसर गलते लिए टेली क्लिक लिंक टेली घ्रम की लिंक है एदेलिग्ञाम टेलिग्राम क्लिव कि अ तेलिग्राम में आते हैं तो आपके बीमारी के बारे में तो आप मेरी अप्वाइंटमेंट्मेंट्मेंट्म देखेंगे इसका इलाज क्या है डिप्रेशन का तो इसका इलाज दो तरस है दो तरस हैं एक पहला वाला जो डीप्रेशन है कि जो कारेंट से हुआ है मामूली लक्षन है बहुत जादा लक्षन नहीं है तो व्हों है इपनॉटिसम से और और कोगनिटीव बिएवेर ठरपी से थीक होता है उसके लिए actually दवाई लेने की जरुद नहीं है है ना hypnotism से और neurotic depression से ठीक होता है दूसरा जो है major depression disorder major major depression जैसे मैंने बता है कि बहुत ज्यादा depression है और chemical locha हुआ है brain ने और chemical locha की वज़ह से ऐसा हो है chemical locha और उसकी वज़ह से ऐसा हो रहा है तो फिर उसके लिए medicine की सकते जरूरत है और यदि वह ऐसा बोल रहा है कि नहीं मेरे को मरना है मरने की इच्छा हो रही है तो तुरंट उसको doctor के पास जाके उसका इलाज करना बहुत जरूरी है आप सेकेटिव के पास में जाओं आप जहां भी रहते हैं और उसका इलाज करें तुरंट यदि कोई बोलता है मेरे को suicidal thoughts है मरने की इच्छा और रही है ठीक है इसमें अलग-अलग medicines है जैसे anti-depressants जो है उसमें एसेस आ रहा है एसेस आ रहा है नाम की दवाई है ट्राइसाइकलिक्स है तो वह आप लेते हैं टॉक्टर के प्रिस्टिविशन के उपर तो आपको 15 दिन से लेके 21 दिन में आराम पढ़ जाता है और दवाई जो है वह 6-9 मेना लेना पड़ता है तो योग है major depression इसके लिए दवाई की जरत है तो minor depression इसके शायद दवाई की जरत नहीं पड़ेगी मगर आप डॉक्टर के बसे तो दॉक्टर तुरंद आपको दवा लिख के देंगे क्यों कि आपको भी चाहिए मैं बोलता हूं की दवाई की जरत नहीं है आप मेरी कॉंसिलिंग करो हम क्या होती है और उसके बार में सफ़ासा बताता हूं की देते हैं तो उसका थोड़ा समय हिपने दम आपको बैग्राउंड दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा तो यह हिपनाटिसम जाएन उसको ट्रांस हिपनासीस प्रातक विद्या मेसमेरिजम मोहीनी विद्या एनिमल मैंगनेटिसम तम्मोहम विद्या वशीकरण विद्या ऐसे नाम है तो इसके पहले हमारे असिस्टंट जो है यहां बैटेवाए सचिन वो बोल रहें की बाकी थोड़ा स को लेते उसके बारे में बोलो तो उसके बारे में बोलना चाहूंगा कि यह हम प्रोग्राम लेते हैं यह हर गुरुवार का प्रोग्राम है एवरी थर्स देख लिंक हमारी वही रहती है सेम लिंक रहती है यूट्यूब में भी लोग आते है और यूट्यूब में मैं आपक करने का मोगा मिलें तो यूट्यूब में जो लोग है उन्होंने इदर आना जरूरी है जूम पर आये तो अच्छा है यूट्यूब के ओपर लिंग डाली है और यह हम प्रोग्राम लेते हैं हर गुरुवार को लेते हैं और हमारा मकसद है कि stress-free India तनावमुक्त भारत अभियान को चलाना और तनाव मुक्त भारत अभियान को चला के और हर अवेक्ति को कण्म करना तनाव को से डिप्रेशन आता है कि अधिवर्यशन के बारे में माज बात चाता है है कि का वैलनेस खेलिंग मिल लिए किस एअधो इस हमने अध्रूर् तो इसमें आप आते हैं तो इनको इंट्रेस्ट है इपनोर्डिसम के बारे में जानने है तो वह वह ग्रुप में आसकते हैं अभी के अभी वह ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं तो इस पाठा एक शेक लब अटूंगे तो तो यह हर गुरुबार को मारा क्लास होता है एक मिनिट है जानने पार को एक मिनिट यह सोल रहा हूं कि यह गुरुप में आप जाइन हो जाओ ताकि वहाँ लिंक में डाल रहाँ यहां आपको मिल जाएंगे यूट्यूब भी डाल दो और यहां भी डालो ताके लोग वो लिंक के लेके उसमें जाइन हो जाएंगे तो भी फिर से आते हिपनाटिजम के तरफ यह कोई हिपनाटिजम जो शास्त्र है नहीं है तो यह American Medical Association, American Psychological Association इन्होंने एंडॉर्स किया हुआ है British Medical Association इन्होंने भी एंडॉर्स किया हुआ है और यह Subconscious Mind का Reprogramming का शास्त्र है Subconscious Mind का Reprogramming होता है उसका यह शास्त्र है अंतरमन Subconscious Mind मतलब अंतरमन का Reprogramming का तो सम्मोन से जीन आ सकती अच्छी तो आप जी देखेंगे अपना माइन तो बर्व की चाट्टान है और वो समुदर में रखी हुई है तो क्या होंगा मालूम है 10 प्रतिशत समुदर के पानी के ऊपर है और 90 प्रतिशत समुदर के पानी के नीचे रहते हैं जाते को ने 10 परसेंट ऊपर है 90 परसेंट लीचे है वैसे अपने कॉंशेस माइन जो है वो 10 परसेंट है और सबकॉंशेस माइन जो है वो 90 परसेंट है हम क्या करते है कि सबकॉंशेस माइन जो 90 परसेंट है उसका री प्रोग्रामीं करते हैं जी पूरा सबकॉंशेस माइन आप जो गुमा रहा तर यह पूरा सबकॉंशेस माइन और उसका री प्रोग्रम्री हम करते हैं अब हम इसमें क्या दước आँचे ओ और लसे childhood a सकार अत्मक सूचे ना देते हैं, पॉजिटिव अफर्मेशन देते हैं और उसमें आत्मे ठीक होना चालो हो जाता है, यह बार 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 करना पड़ता है, यह को नहीं ऐसा करते हैं, डिटिल में जाओंगा निमें, उसके लिए आपको हिपनारिजम के क्लास में आना पड़े समझ में आएंगा, यह लड़की बैटिए इसको मैंने हिपनोडाइज किया, हिपनोडाइज करने के बाद में क्या होता है, पॉजिटियन का जो अपोजिशन है, उसको यह बोला कि तुमारे हाथको अधि सुई चुबा रहा हूं, इसा मैंने बोला, अधि सुई चुबाए उसको एक भी सूई चूब नहीं रही है क्योंकि मैंने उसके सब्कॉंचेस माइन को बोला है देखिए आप जड़ा यह देखिए कि हिपनोडाइस करने के बाद में समझम सूचना देते हैं कि आपको दर्द नहीं होगा तो दर्द होता नहीं है है ठीक है ना तभी हम मैं इनको हिपनोडाइस कर रहा हूं यह उगली के तरफ देखो उगली के तरफ देखो उगली के तरफ देखो देखते देखते आप हिपनोडाइस हो जाएंगे आपके आके भारी भारी हो जाएंगी एक दो और तीन आके भारी हो गई और आके बंद हो रही है कि स्लीप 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 और डीप अभी आपको गहरी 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 सम्मोह नमस्ता लग रही है और आपको यहात में कुछ भी दर्द नहीं होगा दर्द नहीं होगा बिलकुल दर्द नहीं होगा मैंने कुछ भी चुबाया तो भी दर्द नहीं होगा मैं कुछ भी आपको चुभा रहा हूं तभी आपको दर्द होने वाला नहीं है और आपको मैं चुभाँगा कुछ तभी दर्द होने वाला नहीं है एकदम आप रिलाक्स है और दर्द होने वाला नहीं है आपको दर्द होने नहीं यह देखिए अभी यह दर्द होने वाला न नहीं है। मैं और आपको कोई सुअप रहा हो तभी आपको दर्ध होंगा नहीं। मैंने इंको मनाकर दर्ध की हाथ को दृद्ध नहीं हो का फिरहां कि हाथ धरनीोंगा। छार सुअब एफ मैंने दियो एक आठही च्रलिड demi यह और इनको कि बिना दर के बैठी लिए मैं भी यह सुझा निकाल रहा हूं कि यह निकाल लिए सुझा देखा आप नहीं है कि जब इतनो डाइस करते हैं तो कुछ होता नहीं तो क्या होता है कि एक पर यह इपनाड़िजन है और दूसरा है कॉगनेटिव बिएवर थरिपी काहिए यहां कॉझनेंटिव थरिपे में क्या करते है कि पोलते हैं कि एक्चिली इसकी शुरुबात है देप्रेशन की जो वह कहां से यह बताऊ पहले कि हुआँ सिंसरे कास्रीजरन का है कौंसा थोट आया और कुंसा थॉट आया पहला जहां से आपको डिप्रेशन आना शुरू हो गया सोचो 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 तो बताता है कि हाँ मैं आट दीन पहले अच्छा था आट दीन पहले अच्छा था और अच्छानक एक थांट आगया एक घटना हुई और फिर वहां से मुझे नर्वसने लगने लगए तो वह थांट को पकड़ते हैं और फिर उसके साथ में समवाद करते हैं कि जो आपने उसका मेनिंग लगाया क्या वह सह मीनिंग है जैसा फर पेशेंट बोलता है कि उसे बहुत नर्वस लग रहा है चालू कहां से हुआ ने चालू यहां से हुआ कि मैं कोई शादी में गया वहां बहुत ज्यादा लोग नहीं थे 50 लोगी शिर्फ बुलाए थे उन्होंने प्छेप्शन में एकदम घर के लोग और वहां उन्होंने म है नहीं मैंने डिशात में ली नहीं है मैं भुका वहां से चलेया है और मुझे ऐसा लगा कि यह लोग मुझे हाँ देते नहीं है यह मेरा मान करते नहीं है इसोंने मुझे पुछा नहीं है अच्छा वहां से शुरू हो गया है यहां वहां से शुरू हो ठीके बाद में क्य कि उसने नमस्ति किया नहीं तो मुझे दिमाग भी विचार आ गया कि इसने मुझे निगले किया पहले वाला किया था कि उन्होंने मुझे भाव दिया नहीं उन्होंने मुझे मान किया था इसने मुझे निगले किया तो एक क्यों पर एक ठर कैसे जम हो जाते हैं दोनों भी ए किये फिर वहां से घर आ गए घर आने के बाद में मालूम पड़ा बिल दबाया टिंग टॉन कोई नहीं है बच्चे ने जर्वाज खोला पूशा मा का हैं बहुत बाहर गई है बुदे चाय चाहिए थी नास्ता चाहिए था और मुझे मिला नहीं पत्नी को मालूम है कि मैं इस समय घर पर आता हूं और मुझे चाय नास्ता लगता है तभी उसने वह व्योस्ता की नहीं और इसलिए मु पर दोस ने निकलेक किया पर पत्नी ने भी निकलेक किया मुझे यह लगने लगा है कि सब लोग मुझे निकलेक करते हैं सब लोग मुझे निकलेक करते हैं चलो गया डिपरेशन तो हम कॉग्निटिव यह थरीपे में यह धून की निकालते हैं कि क्या है सही है पत्नी घर प और आपने उसका आर्फ निकाला कि यह मुझे निगल्श करती है तो क्या यह सग है यह क्या यह उसका आर्फ है कर दो सक्क्राइब निलेकत करती है और उची हर्थ हो ग्या है हो आप लेहां और यहां अव beneath को रहता हम anthropology तो खरिदने के लिए कही होंगी मजायर में फिर भी कुछ खरिद नहीं होंगी तो घर की चिंद आया नो उसको और उसको ऐसा लगा होगा कि जल्दी आ जाएगी वापस तो कोई लेट हो या होगा क्या प्राब्लम हो रहा है इसका मतलब ऐसा नहीं कि आपको निगलेक कर बारा पराँ कांशिलीं होते रहता यह और उसमें त्फिर लोग धीरे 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 उनमें फररक परना चले तो दवा और कॉंसिलींग कईबहों होता है हिपनाडिस्म में सचेंशन में सजेशन्स देखें स्चेंशन Myers पयार करते हैं और वहां से लोग wreckers ऐऊप्रेश तो आप अभी इतने लोग है अभी 63 लोग है और उदर यूट्यूब के ऊपर काफी लोग है यूट्यूब के ऊपर 22 लोग है 85 लोग है मेरी सबसे इसी रिक्वेस्ट है कि आप यदि सब लोगों को यह इंफर्म करते हैं कि रहे बही डिप्रेशन हुआ और आप साइकियर्ट सबस्टेंब को इसके बास में घय इसका मतलब कोई आप पागल होंगा एसा नहीं है पागल लोग जाते हैं इसा नहीं है डिप्रेशन हुआ तभी जाते है आप इलाज करो ताकि आपका वह जांगा आपने देश का भी भला हूं मैं यह रुकता हूं आपको कुछ किसी को वह जा रहे हैं तो आवा जा रहे हैं तो अब थोड़ा ठीफ हो रहे हैं तो हिपनोटीजम उसमें काम करता है क्या उसको स्क्रीम दो फिरिया गोलते हैं ना है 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 इस का दवाई भी चाल लुए अब है तो इस लिंक भी बेज़े जाती है यह अब मैं नमबर बेजता हूं तो दो नमबर के अब डाल रहा है यह जो को इसको अब जोट वोक्य ठीक है उसको ऐसे कंगता है कि जोब कोई मारेंगे मेरको हो कोई आने वालाघ और्याज थीक है नहीं टीक है ता रहाएगे अब अधू येश ठीक है करेंगे उसको एक ठीक है येश। एच जबने हैं जी बोलो सब्सक्राइब करें जा सकती है उसकी इच्छा है तो तो यह जाते हैं तो है और में चाहता है मैं बोला ना मेरे पास में आने वाले सो में से एक दो एक सब्सक्राइब करें तो जो चाहते हैं तो ठीक है कर सकते हैं तो यह तो यह बतारा हूं मैं अभी आप यह इसमें डाल दो हिपनाटिजम के गुरुप में जायन हो जाओ है देखलो सब को जायन होने के लिए पोराओं थाकि आपको सबको इंट्रेस्ट से कितने लोग जायन हो जाओ लिंक से ना यह रोशन बोलो रोशन दोशन बोलो पर वाकरगी बोलो प्रभा कर वाकडव बोला गार जैए गुरुद्यो कि पुह रोटन के तो इसका एए बिद्न वाक को समन्द गैंग् Us जैसे कि हरीडिटी में रहा आने मा और पिताची को रहा, तो एक को आता, उसको हरीडिटी भी बोल सकते हैं लेकिन दो भाई को कुछ भी नहीं होता, एक, तो हरीडिटी का अगर रहा तो इसका शिकार जल्दी होता क्या। तो उसके लिए क्या करना चाहिए? पिता जी को नहीं है तो बुच्चों में और उनको चार बच्चे हो गए का इपनदीन कि अनुट में दोनों को मा को भी डिपरेशन घृप रिपरेशन और उनको चार बच्चांज हो गए तो चार में से दो लोगों को डिपरेशन होने की तो इसको आवईट कैसा कर सकता है कि ऐसको आवएड कुछ नहीं है माश पीर चैंसद है कि दोनों केो DAVID आप एसे न है शक्रवे राश मा को डिपरेस्थन अब पिता जी को शिजर नीन कैं तो तो सभी चांसद वह氣 और जो जो आपने बताया है जो इसके लिए आपने इपनाटिजम बताया और उसका जो मूल कारण है उसका निकाल के उसको पंसलिंग करना ये बताया वैसा केमिकल लोचा के लिए कुछ है क्या केमिकल लोचा के लिए करके देखना पड़ेगा जैसा अभी बोलते है एक्सराइस करो मेडिटेशन करो इपनाटिजम करो है ना अच्छा पड़ो अच्छी किताबे पड़ो लोगों में जाओ घुमो फिरो है ना ऐसा बताते है मगर यह अपने पास में बेस्ट ट्रिप्मेंट है वे दवाई दिया अच्छा हो गया तो क्यों घुमना इदर उदर दवाई लेना अच्छा हो जाना ना उसने दवाई भी लिया और यह भी कुछ किया तो जल्दी अच्छा हो यह कि आप दवाई भी ले और हिप्नाड़म भी कर दवाई भी ले और कॉंसिलिंग भी कर जल्दी फाइद हो जाए नाकपूर मेंटल हस्पिटल में कुछ साल पहले गया था पत्चीस साल पहले महां बोड में लिखावा था कि अगर तुमको मांसिक लोग अवाइट करना है तो नितिमत्ता से रहो अध्यात्निक तरफ वैने इसका तरफ ध्यान दो इंटीग्रिटी में अपने भाशा में रहो तो इससे भी तुम बस सकते मतलब कोना चे पैसे गेने नहीं डुबोने नहीं इसको फसाना नहीं गलत क पुरू सकता हैं जितना तनाव कम जितना तनाव कम उतने कम चांसे से बिमारी होने की था जितना ज्यादा उतने ज्यादा चांसे है यह श्वतित पाट अ हाँ जी हलो हाँ बुली सरावाद सर मुझे ये पूछना था कि बच्चों में मतलब 13 14 years old जो बच्चे रहते उनमें school या colleges में बुलिंग होती है तो या फिर ज्यादा पढ़ाई रहती है तो फेल होने के वगरा चांसे स्रेते तो और डिप्रेशन में जाने के चांसस रहते तो वो कैसे अमगवाय करें या फिर आफेर करते हैं बच्ची एसे गलत चीजों में नहीं जाना जाए इनश्या है डिफरेंट टाइपस तो सर उससे बचने के लिए क्या करें या फिर डिप्रेशन में नहीं जाए आगे जाके अब शन्या अफेर है अपी काँ ए लिफ मया het इनका रख्रत। अब उनको यह संझाना पढ़ेंगा यह अच्छा बुर्ण कुछ नहीं है जैसा अच्छा है वैसे बोरा भी है फाइदे है वैसे नुकसान है और चौइस आपका है क्या करने आपको भुगतना पड़ेगा जैसा पर एक्गजमब एक mina अच्था है कि निःर बच्छों को सिखाते हैं 그냥 यह बूरा दो खोई इस में ağ nerv कि पेसक एक बीन ज मईरे पास में एसे पहले लोग आते हुं कि यहीं को जो होनों है मैंने में और आया हमलों मिजह कर देसा में देजिए वार्चा पिज़ए प्यजर्ट की आधत देखके वह भी चलोगा पिना मेरा चौशित कहुतb मुसे मालूम है कि उससे कैंसर होता है थूने के नहीं पिना उत्यू मुट्यद ले दे अच्चा वूरा कुछ नहीं क्या करण ढूब है वह व्यक्ता तो नहीं तो देखे ले मैँस को भी है तो भूगतना पड़ेंगा इतना पग्ता है या बूगतना पड़ेंगा इतना पक्का है तक भूगतनी कि तेरी दखो कि आपको प्रॉब्न है तो जो भी है कि आप बच्चों के साथ में बैठेंगे, बात करेंगे, चर्चा करेंगे, तो definitely उनको निरने लेने दो, कि क्या निरने है जबरदस्ती नहीं करना है, चाहिए नहीं तो चाहिए नहीं तो चाहिए, मगर समझने लाइक बच्चा नहीं है फिर अपने को सो रोकना पड़ेगा, एक दिवी चोटा बच्ची शळारत कर रहा है तो उसो रोकना पड़ेगा, तु हमाजता है, उसे अवरे बात्यत चित सब्सकgor गंदेगे 14-years-old मरेट को साल जा खोईए जो फाइदे, नफसाने है क्लिए आ रुदेवरिया दुदाने रहा है यस थैंक यू मनमुहन मिना बले मनमुहन मिना यह वाइ निया अई नमस्ते शरा वाज रहा है प्रेष पहले यह सोचता था कि जैसे जिसको अच्छी नीन आती है ना उसको बिचार नहीं आते वाहपने जैसे बताया था इसको अच्छी नियंद आती हैं उसको बीचार तो आते रहते हैं वह सिरियस तो सरी ये बाद सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करेंगे आप तो आपको सब्सक्राइब को अच्छी बना सके थोड़ा सा डेप्रेशन के दो अपने रिलेटिव वीडियो देखने के इच्छा होती है तो बेजो लोगों को बताओ यह लिंक है बलनाया यह गुरुवार को हम हर गुरुवार को सेशन लेते हैं इसकी लिंक लोगों को भेजो इसमें लोगों को आने दो हैना इसमें लूग आएगे देकने सुनेंगे तो उनको जिवन जैसे आपका अच्छा हो गया आपका इतने 6 साँनेज़ा का प्रब्लेम्श जिञे सबस्राइए प्लिश का लोगों कभी अच्छी भोगा ऊंपि ज साथ हजार बचार रोज आते हैं सर फिर मैंने यूटूब पर काफी सर्थ किया तो मैं सूत्राओं को सब को आते हैं तो फिर मेरी प्रोब्लम सोल हो गई सर काफी अध्यक्त बस खाला सका हूं कि एक लाग रुपे का चेक बेद दुर्पर की सरे बोवा उन्हां कि आपको सर्व जी सर्व और सर्मुवन में कर दा हो सार बैसे तो कब जैस ने में बहुत लाग रुपे का चेक बेद दूपे लेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे सर और फिर बड़ा और देखाता है रहुंगार फिर जी सर जैसे 80 परसेंट तो सहीओ अभी 70 80 परसेंट गुड गुड जी सर ठीक है काफी लोगों के हाथ उपर है और एक लांस्ट यह कर रहा हूं रोशन बाद में फिर हम अगले गुरुवार को मि अगले गुरुवार को क्लास नहीं होगा अगले गुरुवार का ठीक है ना उदास लगना तैने से और तिंकिंग में कोई सैडनेस की अधिक को ना लगना जैसे जॉब में काम में किसी चीज में क्या कर दात नहीं है इसके अधिंकिंग और तिंकिंग के साथ में डिपरेशन आ सकता है सब्सक्राइब तो मैं बताना आपको कि नर्वसनेस सैडनेस लॉस अप इंड्रेस्ट अना लैक आप प्लेजर यह सब करते हैं यह प्रोग्राम अलग-अलग करते हैं सब्सक्राइब लुद्स deep तो उसमें भी आप आ सकते हैं। और देखेंगे किया है तुम, 15-15 कि पंदरवमेंगे वेरी मुच मिलते हैं थैंक यू, गुड़नाइट, सी यू, वाइबाय, थैंक यू.